Yeah hi friend, welcome to your channel Technophile Firdous. So जैसा कि मैंने नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को सिखाया था कि किस तरह से हम लोग Node.js को सर्वर को हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं, रन कर सकते हैं और किस तरह से हम लोग उसे, उसे लोकल होस्ट में रन करके क्या हम एपीआई हिट करके देख सकते हैं रिगार्डिंग पोस्ट पुट मेथड। पर अ, सारा चीज़ एक पेज में रखना अ, सही नहीं होता है for programming point of view. आप लोगों को एक स्ट्रक्चर हमेशा बनाना बनाना पड़ता है to to write your code easily और तो शेयर कर सकें। तो Node.js का कोड स्ट्रक्चर किस तरह का होता है, मीन ये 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 वो कोड स्ट्रक्चर है जो मैं फॉलो करता हूँ अपने प्रोजेक्ट्स में और मुझे इसमें काफ़ी ईजी लगता है टू फॉलो दिस थिंग। तो चलिए मैं आपको सिखाता हूँ कि अपने कोड को किस तरह से अपने कोड को ब्रेक करें और Node.js का कोड स्ट्रक्चर आप किस तरह से रखें ताकि आपका कोडिंग आसान हो सके। तो देखिए पहला हम लोग एक पेज रखते हैं सर्वर, जो आपका मेन पेज होता है जिसमें सारा सारा मिडिलवेयर और कह सकते हैं कि राउटर कहाँ जाएगा वो वो सारा डिक्लेयर्ड यहाँ होता है। सो, इस तरह का एक आप पेज बना लें सर्वर डॉट जे जो आपका मेन पेज था, और ये ये दो पेज पैकेज पैकेज लॉग तो आपका साथ साथ इंस्टॉल हो जाता है। इसके साथ एक फाइल बनाएँ dot E N V. Dot E N V file क्या होता है, आपका सारा क्रेडेंशियल, आपका सारा क्रेडेंशियल इसमें रहेगा। You will write all your credential. Okay, किस तरह का क्रेडेंशियल, किस तरह का credential, like MongoDB config, okay, या डीबी कॉन्फ़िग में कहूँ, डीबी कॉन्फ़िगरेशन, ये सारा इसमें इसमें आप रख सकते हैं। लोकली अगर आपको रन करना है, कोई आपका कोई आपका सीक्रेट, ओके, कोई आपका की, एनीथिंग एनीथिंग जो रिलेटेड है कॉन्फ़िगरेशन पॉइंट ऑफ व्यू, और जो चीज़ को आप लोग आप लोग सर्वर में जब आप हिट करें तो आप उसके इन्वायरमेंट से, वेरिएबल से आप लोग रीड करके रिप्लेस कर सकें। तो इसमें जो भी चीज़ रहता है, कॉन्फ़िगरेशन रहता है, इसे हम लोग अपने सर्वर के कॉन्फ़िगरेशन से, प्रोसेस एनवायरनमेंट वेरिएबल से हम लोग उस, उसे रीड कर सकते हैं। तो लोकल डेवलपमेंट के लिए डॉट ई एन वी इंपॉर्टेंट होता है, और यही फाइल आपका आपका अगर आप लोग सही से कोडिंग करें तो सर्वर में आप इसी फाइल इसी फाइल इसी नेम में आप आ, अपना एनवायरनमेंट वेरिएबल को डिक्लेयर करेंगे तो वहां से रीड हो जाएगा। तो इससे क्या होगा कि कि मिस ये नहीं होगा, ठीक है, माने कि मिसमैच नहीं होगा। आप इसके बाद आप फोल्डर, जो इंपॉर्टेंट फोल्डर जो आपको मिलेगा दैट इज राउट। राउट क्या कंटेन करेगा, राउट कंटेन करेगा आपका राउटर्स फाइल, जो भी आपका राउटर होगा वो। इसमें मैं एक राउटर लिख सकता हूँ या या हम लोग मल्टीपल राउटर भी लिख सकते हैं। ओके, राउटर के अंदर अगर आप देखेंगे बेसिक कोड्स में आप एक मिडिलवेयर राउटर यूज कर, कर सकते हैं, जिसके नेक्स्ट पर आपका और सारा राउटर्स जो भी होगा वो आप डिफाइन कर सकते हैं, मल्टीपल राउटर डिफाइन कर सकते हैं। पर मैं मिडिलवेयर मैं क्यों करता हूं, ताकि मैं कोई चीज को लॉक कर सकूं या फिर मैं अपना टोकन को ऑथेंटिकेट कर सकूं। ओके, टिकेट कर सकूं या anything, anything else, okay, anything else जो कि, जो कि सबके लिए कॉमन हो, सारा राउटर्स के लिए कॉमन हो। और बिफोर कोई डूइंग एनीथिंग अगर मुझे वो चाहिए, ठीक है, तो वो सारा कॉन्फ़िगरेशन काइंड ऑफ थिंग, माने कि वो कोडिंग से अगर मैं कुछ कर सकूं या कुछ लॉग कर सकूं, तो उसके लिए मैं पहले एक मिडलवेयर दे देता हूं एंड देन जो भी मेरा राउटर होता है वो मैं राउटर में डिफाइन कर देता हूं। तो ये राउटर का काम हो गया। नेक्स्ट नोड मॉड्यूल आप लोग पता है। उसके बाद मैं एक मॉडल क्रिएट कर लेता हूँ। मॉडल के अंदर मैं अगर मैं डी अगर मैं मोंगोडीबी यूज कर रहा हूँ तो मैं सारा मॉडल या ओडीएम आप कह सकते हैं वो डिक्लेयर कर लेता हूँ। जैसे जो भी मेरा टेबल्स होगा यूजर मॉडल, ओके, इस तरह का मैं मॉडल डिक्लेयर कर लूंगा और उसका जो भी मॉडल डेफिनेशंस होगा, डीबी डेफिनेशंस मैं इसमें लिख सकता हूँ। देन कंट्रोलर, तो कंट्रोलर का फंडा क्या है कि आपका जितना भी लॉजिक होगा वो सारा आपका मेन लॉजिक आपका कंट्रोलर कंट्रोल करेगा, यहाँ से ही आपका सारा चीज जाएगा। मीन बोलने का मकसद क्या है कि जब भी आप सर्वर हिट करेंगे वो आपका सर्वर में आएगा, सर्वर आपका किसी एक राउट में भेज देगा, राउट आपका बेसिक, बेसिक चीज चेक करेगा कि हाँ भाई ऑथेंटिकेशन ठीक है कि नहीं, blah blah blah, and then वो, वो पास कर देगा कंट्रोलर में। Now rest of the thing, rest of the thing वो आपका हैंडल करेगा कंट्रोलर। सो कंट्रोलर के अंदर आपका बिजनेस लॉजिक होगा, ऑल बिजनेस लॉजिक यहाँ पे आप डिफाइन करेंगे। ओके, ऑल बिजनेस लॉजिक आप यहाँ पे डिफाइन करेंगे। और डिफाइन करने के लिए अगर आपको कुछ और चीज की जरूरत हो, जैसे कांस्टेंट हो सकता है, कुछ कॉन्फ़िग हो सकता है या कुछ आपका यूटिलिटी फंक्शंस हो सकता है, तो उसके लिए यहाँ पर आपका यूटिल्स होता है, यूटिल्स कांस्टेंट है और कुछ कॉन्फ़िगरेशंस है। तो ये बेसिक स्ट्रक्चर है जो मैं फॉलो करता हूँ और आप देख सकते हैं, ठीक है। आप अगर मैं, मैं अगर, मैं अगर यूटिल्स में जाऊं तो यूटिल्स में मैं यूजर यूटिलिटी फंक्शंस में डिक्लेयर कर सकता हूं। अगेन फंक्शन डिक्लेयर करने का दो तरीका होता है, दिस वे और that way. Okay, mean mean आप एक्सपोर्ट डायरेक्टली कर दें या आप मॉड्यूल करके एक्सपोर्ट करें और डिफरेंट फंक्शन लिख दें। तो आई होप ये स्ट्रक्चर आप लोग को समझ में आया होगा। अगर स्ट्रक्चर से रिलेटेड कोई भी आपके पास क्वेरी हो तो प्लीज़ कमेंट करें। तो मैं एक बार फिर से मैं एक छोटा सा रैप अप कर देता हूं कि सर्वर के अंदर आपका सारा सर्वर डिटेल्स होता है। इसके अंदर आप एक राउट डिफाइन कर देंगे कि अच्छा जो भी आपका एच टी टी पी रिक्वेस्ट होगा वो आपका इस राउट में जाएगा, राइट। ये दो लाइन ऑफ कोड कर देंगे।
ओके, तो ये दो लाइन ऑफ कोड कर देंगे। अब राउट करने से क्या होगा कि ये जो मैं इस जगह जो मैं इतनी सारी कोड लिख रहा था, ये कोड की जरूरत नहीं होगा, आपका ये सर्वर एकदम क्लीन एंड फ्रेश हो जाएगा, राइट। तो जो भी आपका रिक्वेस्ट होगा वो राउट में जाएगा। अब मैं राउट के अंदर, राउट के अंदर डिफरेंट मैं ये, ये लिख दूंगा। ये तो देखिए जैसे कि एपीआई किया तो मुझे ये, ये राउट में चला गया। इस तरह से यूजर राउट, डिफरेंट डिफरेंट आपका, अ, मैंने क्या, अगर आपका कोई राउट में आपका, अ, ये है, ये है क्या बोल सकते हैं, आ, पब्लिक है तो पब्लिक राउट कर सकते हैं। इस तरह से आप राउट बना सकते हैं। राउट के अंदर मैं जनरली आपका राउटर जब जनरेट होता है, अगर मुझे कुछ भी जनरेट करना रहा तो मैं बेसिकली ये छह लाइन करता हूँ, ठीक है। पहला तो राउट को, राउट को इस तरह से लेना है, उसके बाद ये, ये कंट्रोलर्स को, जो कंट्रोलर कॉल होगा, यूज होगा, वो कंट्रोलर कॉल कर लेना है उस राउट से रिलेटेड, और ये लाइन में लिख देता हूँ, ओके, एक, एक यूज कर देता हूँ मिडिलवेयर राउट, ताकि वहां पे मैं अगर मुझे कुछ लॉक करना रहा या कुछ अगर मुझे बेसिक फंक्शनैलिटी करना रहा तो मैं कर लूँ। एंड देन जैसा राउट होता है पोस्ट गेट आपका इस मेथड के हिसाब से आप अपना ये ब-, बना सकते हैं राउटर, ओके, ये राउटर बना सकते हैं एंड देन आप उस हिसाब से आप कॉल कर सकते हैं, ओके। राउट, राउट आपका कॉल करेगा कंट्रोलर को, सो ये कंट्रोलर आप डिक्लेयर करेंगे, ओके। कंट्रोलर में सारा बिजनेस लॉजिक लिखा रहेगा और, और इसको हेल्प करने के लिए आपके पास मॉडल होता है, कांस्टेंट होता है, कॉन्फ़िगरेशन होता है, यूटिल्स होता है। तो मॉडल्स के अंदर डीबी का डीबी डिजाइन रहता है कि आपका डीबी डेटाबेस का डिजाइन किस तरह का है। कांस्टेंट के अंदर एज यू नो कांस्टेंट होगा, कुछ वेरिएबल्स के लिए क्या होता है, कॉन्फ़िगरेशन के लिए कुछ कॉन्फ़िगरेशन आपका प्रोजेक्ट रिलेटेड कॉन्फ़िगरेशन होगा। जैसे कि आप कह सकते हैं कि भैया ये, ये आपका कहाँ चल रहा है, डेव टेस्ट, ये सब का कॉन्फ़िगरेशन। डॉट ई एन वी फाइल में आपका इन कुछ, कुछ कर, ये वेरिएबल्स होगा जो कि आपका कह सकते हैं कि, कि बहुत ही सीक्रेट काइंड ऑफ थिंग रहा, जैसे कि डीबी, डीबी पासवर्ड हो गया, डी, ओके, कोई सीक्रेट हो गया, कोई ऑथ की हो गया, तो ये सब चीज़ को आप ई एन वी में रख सकते हैं। तो ये structure I, I, I follow and I recommend others also to follow this. और अगर आप लोगों के पास कोई अगर सजेशन है रिगार्डिंग दिस कि हाँ ये स्ट्रक्चर में और कुछ अगर हम लोग इनोवेट कर सकते हैं तो प्लीज़ आप कमेंट करें। और अगर आपके पास कोई क्वेरी हो तो प्लीज़ आप, आप uh, इस क्वेरी को पिंग करें। और अगर आपको ये देखना है कि ये कहाँ है तो ये आपको मेरे यूट्यूब चैनल में, ओके, स्लैश आपका Node.js स्लैश मेरे यूट्यूब चैनल में आपको ये रिपोजिटरी में आपको मिल जाएगा। गिट के रिपोजिटरी में मैं इसका लिंक दे दूंगा और इसके अंदर ये Node.js tutorials में आप ये स्ट्रक्चर को देख सकते हैं। सो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you and bye bye.